Follow us for all medical updates, latest news, exam guide regarding MDCAT, MBBS, FCPS, JCAT, PLAB and USMLE. Assalamu alaikum and welcome to my channel.
आज की वीडियो में हम pmc mdcat के हवाले से इम्पोर्टेंट अपडेट शेयर करेंगे। तो फाइनली pmc की ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिफिकेशन आ गया है, जिसके मुताबिक आप अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं। लेकिन pmc mdcat को डिले नहीं किया गया, उसकी डेट 13 नवंबर ही है और 13 नवंबर को ही एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। तो सेंटर चेंज करने के नोटिफिकेशन से जो ये जो स्टूडेंट का बहुत बड़ा इशू चल रहा था, जिसको pmc ने रिसॉल्व कर दिया है, क्योंकि पहले mdcat नेशनल लेवल पे हो रहा था तो स्टूडेंट्स ने अपने लोकेशन के हिसाब से सेंटर सेलेक्ट किया हुआ था और ऑल ओवर पाकिस्तान एक ही mdcat हो रहा था। तो स्टूडेंट्स चाह रहे थे कि वो अपने प्रोविंस के हिसाब से अपना सेंटर सेलेक्ट करें, तो इसके लिए पोर्टल ओपन कर दिया गया है और इस पोर्टल की जो डेट है वो 29 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर तक है। तो पोर्टल 2 नवंबर 12 बजे तक ओपन रहेगा, तो आप अपना सेंटर जस्ट एक ही दफ़ा चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे एक अहम चीज़ आप लोगों को बता दूँ कि ये जो पोर्टल ओपन किया गया है इसमें सिर्फ इंटर प्रोविंशियल सेंटर चेंज करने की इजाज़त दी गई है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपने बलूचिस्तान के अंदर रहते हुए पंजाब का सेंटर सेलेक्ट किया हुआ था तो आप उन सेंटर को अपने प्रोविंस के अंदर शिफ्ट कर सकते हैं, यानी चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये चाह रहे हैं कि आप पंजाब के अंदर ही रहते हुए अपना सेंटर चेंज कर लें, यानी एक सिटी से दूसरी सिटी सेलेक्ट कर लें, तो आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते, क्योंकि इसके लिए आपको अगर उसी सूबे की जो यूनिवर्सिटी है वो इजाज़त देगी तब आप चेंज कर सकते हैं। अब जैसा कि ईटा की तरफ से अभी तक एक नोटिफिकेशन आ गया है जिसमें उन्होंने इजाज़त दे दी है कि केपीके के अंदर रहते हुए आप डिफरेंट सिटीज़ के जो सेंटर सिलेक्शन है उसको आप चेंज कर सकते हैं और 3 अक्टूबर तक उन्होंने टाइम दिया है। अगर बात करें mdcat के मेरिट फार्मूले की, तो उसके हवाले से हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं और उस पर बता चुके हैं कि mdcat का मेरिट फार्मूला 50% है, एफएससी का 40% है और मैट्रिक का 10% है। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ये कहना चाह रहे हैं कि जो एफएससी का मेरिट 40% है इसमें सिर्फ साइंस सब्जेक्ट के मार्क्स काउंट होने चाहिए थे, लेकिन इसके हवाले से अभी कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। और अगर बात करें एग्ज़ाम के टाइम ड्यूरेशन के हवाले से, तो उसके बारे में भी अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया। तो अभी टेस्ट का टाइम साढ़े तीन घंटे ही रहेगा। और एंड पे ये भी बताती चलूँ कि Nums mdcat का भी अभी तक रिज़ल्ट नहीं आया। एक्सपेक्टेड है कि नवंबर के फर्स्ट वीक में Nums mdcat का रिज़ल्ट आ जाएगा। तो जैसे ही Nums का रिज़ल्ट आ जाएगा तो हम टाइमली आपको अपडेट कर देंगे। Thank you so much for watching this video and please subscribe the channel for more medical updates.